पहला चीज़। दूसरा, अगर f dash x decreasing function है तो ऑफकोर्स वो एग्जिस्ट तो कर ही रहा होगा, तभी डिक्रीजिंग है। तो मतलब जो फंक्शन एफ है वो तो खुद डिफरेंशिएबल वगैरह है क्योंकि एफ डैश एग्जिस्ट कर रहा है, ये ठीक है। अब यहाँ पे शुरू हो गया, क्योंकि हमें इसका इंक्रीज डिक्रीज चाहिए तो हमें इसके डेरिवेटिव का साइन चाहिए, इसलिए हमने डिफ्रेंशिएट किया। तो जी डैश एक्स बराबर कितना हो जाएगा, f dash three minus x, chain rule से, फिर थ्री माइनस एक्स को डिफ्रेंशिएट करो minus one plus f of x minus nine, ये ठीक है। और इंटू वन, मतलब ये तो सॉरी एफ डैश करके, तो ये तो ऐसे आ गया f dash x minus nine minus f dash three minus x, ये ठीक है। अब मैंने बस ऐसे ही देखा कि जी डैश एक्स पॉजिटिव कहाँ पे कंसीडर, या फिर इसको ऐसे बोलो कि मैंने अपनी तरफ से ये सॉल्व किया, ठीक है। उसका मतलब है f dash x minus nine minus f dash three minus x positive होना चाहिए। उसका मतलब है कि f dash x minus nine should be greater than f dash three minus x, ऐसे होना चाहिए, ठीक है। अब अब ये वाली इंफॉर्मेशन काम आएगी। उसने क्वेश्चन में क्या बोला कि एफ डैश क्या है, डिक्रीजिंग है। तो अगर डिक्रीजिंग फंक्शन किसी भी इनइक्वालिटी के दोनों तरफ लिया या फिर दोनों तरफ से हटाया तो इनइक्वालिटी का साइन पलट जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि अगर मैंने एफ डैश हटा दिया, एफ डैश तो एक डिक्रीजिंग फंक्शन है, अगर उसको मैंने हटा दिया तो आर्ग्यूमेंट तो ऐसे लिखा रहने दिया, बस ये इनइक्वालिटी का साइन पलट जाएगा, फ्लिप हो गया क्योंकि डिक्रीजिंग फंक्शन है, ये ठीक है। यहाँ से यहाँ तक जाने के पीछे रीज़न क्या है, as f dash is decreasing. तो यहाँ से कितना हो जाएगा, x is less than six, ये ठीक है, ठीक है। तो अगर मैं मान लिया g dash less than zero के लिए सॉल्व करता तो क्या होता, कुछ भी नहीं होता, बस ये सारा साइन पलट जाता, बाकी सब कुछ ऐसे ही रहता। तो इसका मतलब क्या है कि जो साइन ऑफ जी डैश है वो कहाँ पे चेंज हो रहा है, सिक्स पे। सिक्स से पहले पहले तो वो पॉजिटिव है, सिक्स के बाद में क्या है, नेगेटिव। तो फिर इंटरवल ऑफ इंक्रीज क्या हो गया, माइनस इन्फिनिटी से सिक्स क्लोज्ड, इतने इंटरवल में फंक्शन इंक्रीज करेगा। एंड इंटरवल ऑफ डिक्रीज क्या हो गया, that is six to infinity, ये ठीक है, यही आंसर हो गया। क्वेश्चन में ये पूछा था ना, फाइनाइट दोनों। यहाँ पे मान लिया ये लिख लिया फॉर ऑल एक्स, ये लिखा है मान लिया, ठीक है, वेल एंड गुड। अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन में। थर्ड क्वेश्चन ने क्या बोला, find order relation between e raise to power pi and pi raise to power e. ठीक है, ऑर्डर रिलेशन का मतलब क्या है, हमें ये बताना है कौन बड़ा है कौन छोटा है। ठीक है, तो सॉल्यूशन थ्री हमें क्या बताना है, order between e raise to power pi and pi raise to power e. मतलब हमें ये बताना है कि e raise to power pi बड़ा है, छोटा है या बराबर है pi raise to power e के, इनमें से कौन सा साइन आएगा हमें ये बताना है इनके बीच में। ठीक है, तो मेरा लाइन ऑफ थिंकिंग क्या होगा सोचने का कि दो नंबर है ये, ठीक है, एक ई है और एक पी पाई है, ये दोनों इन्वॉल्व है और बड़े छोटे की बात चल रही है। ठीक है, तो मे बी Monotonocity यूज होगा। ठीक है, बस उसके लिए क्या होना चाहिए, पाई एक तरफ होना चाहिए, ई एक तरफ होना चाहिए। इसमें तो ऐसा नहीं है, इसमें तो लेफ्ट हैंड साइड पे भी ई और पाई इन्वॉल्व है और राइट हैंड साइड पे भी पाई और ई इन्वॉल्व है। ठीक है, तो अगर मैंने दोनों तरफ ये, ठीक है, दोनों तरफ अगर मैंने raise to power one upon pi into e ले लिया, ठीक है, दोनों नंबरों पे मैंने ये पावर चढ़ा दिया, ये पावर रेज कर दिया वन अपॉन पाई ई, तब ऐसा करने से क्या होगा कि जो लेफ्ट हैंड साइड पे उस पर तो पाई पाई कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा, राइट हैंड साइड पे ऐसे आ जाएगा ये, ठीक है। अब अगर मैंने इन दोनों के बीच में ऑर्डर रिलेशन बता दिया कि इसमें से कौन सा साइन आएगा, तो यहाँ से ये भी पता लग जाएगा, दोनों एक ही बात है। लेफ्ट हैंड साइड के बीच में बताओ ऑर्डर रिलेशन क्या आ रहा है, या फिर राइट हैंड साइड के बीच में बताओ, एक ही बात है। ठीक है, मतलब अगर मैंने बताया कि दो और तीन में तीन बड़ा है तो तीन का स्क्वायर रूट भी बड़ा ही रहेगा, कोई भी पॉजिटिव रूट लिया वो बड़ा ही रहेगा जो नंबर बड़ा है, तो इसलिए जो ऑर्डर रिलेशन यहाँ पे मेंटेन हो रहा है वही यहाँ पे मेंटेन होगा, बस पॉजिटिव रहना चाहिए ऑफकोर्स, पावर मतलब पॉजिटिव लेना चाहिए। अब ऐसा करने से क्या हो गया, ऐसा करने से अब मेरे को दिख गया कि ये सिमेट्रिक एक्सप्रेशन है, ये तो e raise to power one upon e है, इसमें बस ई की जगह पाई रख दिया तो pi raise to power one upon pi आ गया। तो जब सिमेट्री इसमें जहाँ जहाँ ई लिखा है वहाँ दूसरे वाले केस में पाई लिखा हुआ, तो इसको देख के मैंने फिर अज्यूम किया कि let f x is equal to x raise to power one by x. ठीक है, इसकी मेरे को Monotonocity चाहिए। तो अब इसको हमने डिफ्रेंशिएट कर लिया एफ डैश एक्स। तो उसके लिए हमने बोला था कि एक तरीका ये है कि इसको एक्स रेस्ट बार एन मानो और एक बार ए रेस्ट बार एक्स मानो। तो इसको डिफ्रेंशिएट किया, एक्स रेस्ट बार एन माना तो n times x raise to power n minus one, ये ठीक है। और एक्स रेस्ट बार एन माना है तो जो बेस है वो वेरिएबल है, तो इसका डेरिवेटिव और साथ में आएगा वन, फिर plus a raise to power x माना तो a raise to power x into L N a. A raise to power x में जो पावर है ये वन बाई एक्स, ये वेरिएबल है, तो इसको और डिफ्रेंशिएट किया तो minus one upon x square ये आ गया, ठीक है। तो एफ डैश एक्स क्या आया हमारे पास, वो आया ये एक्स की पावर कितना है one upon x minus one, ये एक्स की पावर वन और नीचे आ गया तो एक और पावर घट जाएगा, तो ये हो जाएगा one upon x minus two plus ऐसे इसमें एक्स की पावर वन अपॉन एक्स है और यहाँ पे कितना है दो पावर नीचे आ गया, तो एक तो बीच में प्लस नहीं माइनस आएगा, ये ठीक है। तो माइनस इसमें भी पावर कितना आ गया minus two into L N x, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ, x raise to power one by x minus two, ये तो कॉमन आ गया, one minus L N x बचा, ठीक है। अब अगर मैं एफ डैश के साइन की बात करूं, ठीक है, तो जीरो के लेफ्ट पे तो डिफाइन ही नहीं होगा, क्योंकि अगर पावर में वेरिएबल होता है तो बेस में नेगेटिव नहीं हो सकता, तो जीरो के केवल राइट में ही वो आएगा, डोमेन आएगा, उसमें भी ये x raise to power anything लिखो ये तो हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा, ठीक है। इसमें क्या होगा कि x की जगह अगर मैंने e रखा e, तो जीरो हो जाएगा क्योंकि एल एन ई वन होगा। E से बड़ा नंबर रखा तो ये वन से बड़ा हो जाएगा तो ये पूरा नेगेटिव हो जाएगा। तो फिर ऐसे है e के आगे आगे sine of f dash x, e के आगे आगे नेगेटिव होगा, e से पहले पॉजिटिव होगा, ये ठीक है। ये तो एफ डैश के साइन की बात करें, एफ डैश के साइन से एफ पे क्या फ़र्क पड़ता है? अगर एफ डैश पॉजिटिव होता है तो एफ का ग्राफ ऊपर जाता है, अगर एफ डैश नेगेटिव है तो उसका ग्राफ नीचे आता है। तो अगर मैं बहुत क्रूड ग्राफ बनाऊं, ये ठीक है एफ का, तो यहाँ से तो ग्राफ ऐसे ऊपर जा रहा होगा क्योंकि ये एफ डैश पॉजिटिव है, तो एफ जो है वो इंक्रीज करेगा, और इसके बाद जो है वो फिर ग्राफ नीचे चला जाएगा ऐसे करके, क्योंकि एफ डिक्रीज करेगा। ये वाई बराबर एफ एक्स का ग्राफ है, ठीक है। तो अब मेरे को तो क्या कंपेयर करना है, मेरे को तो कंपेयर करना है कि ई और पाई में क्या हो रहा है।
तो दिख रहा है यहाँ पे कि ई ई के आगे आगे जाने पे क्या हो रहा है, फ़ंक्शन डिक्रीजिंग है। तो पाई ई से बड़ा है बट फ़ंक्शन डिक्रीजिंग है, इसलिए एफ़ पाई जो है, मतलब यहाँ पे दिख रहा है ये जो वैल्यू है वो इस वैल्यू से तो छोटा ही आएगा, नीचे ही आएगा, एफ़ पाई छोटा हो जाएगा एफ़ ऑफ़ ई से, ये ठीक है, क्योंकि इसके आगे डिक्रीजिंग है। इससे पहले भले ही इंक्रीजिंग हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट जो हमारे दोनों आर्ग्यूमेंट है वो राइट हैंड साइड वाले रीजन में जिसमें फ़ंक्शन डिक्रीजिंग है, ठीक है। फ़ंक्शन था क्या, x raise to power one by x, तो एफ़ पाई कितना हो जाएगा, pi raise to power one over pi is less than e raise to power one over e. ये हमें पता लग गया ऑर्डर रिलेशन। अगर मैंने दोनों तरफ पाई ई पावर रेज कर दिया तो लेफ्ट हैंड साइड पे ये पाई कैंसिल हो जाएगा, मतलब pi raise to power e is less than e raise to power pi, ये हो जाएगा। ये ठीक है, ये आंसर हो। आंसर मतलब हाँ ऑर्डर रिलेशन ही बताना था, तो हमने बता दिया कि ये pi raise to power e छोटा है, ठीक है। जो लेफ्ट हैंड साइड है वहाँ पे तो कुछ ऐसे लिखा है three point one four something whole raise to power two point seven one three कुछ ऐसे लिखा हुआ है, और राइट हैंड साइड पे उल्टा लिखा है two point seven one three raise to power three point one four. तो डायरेक्टली ऑब्जर्वेशन से देख के बताना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड पे मतलब अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसका बेस तो छोटा है, सॉरी बेस तो बड़ा है बट पावर छोटा है। तो अगर इन दोनों में देखें तो पहले का बेस छोटा है, सॉरी पहले का बेस बड़ा है, और अगर पावर में देखें तो दूसरे वाले का पावर बड़ा है। तो कौन सा नंबर नेट बड़ा आएगा, पहले वाला या दूसरे वाला, डायरेक्टली कुछ नहीं बोल सकते, ये ठीक है। अगर मेरे से ये पूछा है ना कि pi raise to power pi and e raise to power e में कौन बड़ा है, तो इसमें तो कोई शक ही नहीं होना चाहिए। पहले वाले केस में बेस भी बड़ा है, ये ठीक है, और पावर भी बड़ा है, तो पहले वाला का वैल्यू ऑफ कोर्स बढ़ाएगा, इसमें तो कोई शक ही नहीं, इसमें तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं। और पहले वाले का पावर बढ़ा है इसलिए वैल्यू क्यों बढ़ाएगा, क्योंकि बेस वन से बड़ा है, वन से बड़ा है तभी हम ये बोल सकते हैं। तो इसको तो बेस भी सपोर्ट कर रहा है एंड पावर भी सपोर्ट कर रहा है, दोनों तरफ से यही बढ़ाना चाहिए, तो ये बड़ा हो गया। इसमें वो डायरेक्टली नहीं बोल सकते ऐसे ऑब्जर्वेशन से, तो इसलिए हमें ये सब करना पड़ा इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है।